महिंद्रा और टाटा हमारे देश के दो ऐसे आइकन हैं जिनके पूरा भारत गर्व करता है भारत देश के आजादी से पहले स्टैबलश हो ये दोनों कम्पनियां तब से लेकर आज तक भारत के एकॉनमी में काफी बड़ा योगदान दे रही हैं क्योंकि महिंद्रा और टाटा ने ना सिर्फ आटोमेटिव सेक्टर में अपनी उपलब्दी हासिल की है बलकि इसके अलावा भी जहां महिंद्रा IT Services, Finance, Hospitality, Agri-Business, Defense, Aerospace, Logistics, Real Estate और Education सहे एक सो पचास सेक्टर में अपनी भागदारी निभा रहा है वही टाटा ने भी टाटा मोटर्स के अलावा, Steel, Chemicals, IT Services, Defense, Electronics, FMCG, Jewelry, Home Appliances, Cement, Education, etc. सेक्टर में अपनी पहुँच बना चुका है हाला कि बाकी सेक्टर में हो ना हो, लेकिन आटो मोटिव सेक्टर में इन दोनों कमपनियों के बीच में काफी लंबे टाइम से रेस चल रही है दोनों कमपनियों ने टाइम टू टाइम बेस्ट प्रोड़क्ट को भारत के मार्केट के बेस पर लॉंच किया है फिर चाहे वो टाटा की कार हो या फिर महिंद्रा की SUV दोनों कंपनियों के प्रोड़क्ट इतने दमदार है कि लोगों के लिए दोनों में से बेस्ट चॉइस करना काफी मुश्किल है इसलिए आज के इस वीडियो में हम महिंद्रा और टाटा मोटर्स कंपनी के कॉंपेशन पर चर्चा करेंगे तो बने रहिएगा हमारे साथ इस इंट्रेस्टिंग वीडियो में लाज्ट तर दोस्तों इससे पहले हम महिंद्रा और टाटा मोटर्स के बीच कंपेर करें इनकी हिस्ट्री पर एक नजर डाल लेते हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा कमपनी की शुरुवाद 2 ओक्टूबर को साल 1945 में M&M यानि कि महिंद्रा एंड मुहम्मद नाम से दो भाई कैलाश चंद्र महिंद्रा और जगदीश चंद्र महिंद्रा ने मलिक गुलाम मुहम्मद के साथ की थी लेकिन भारत और पाकिस्तान के विभाजन के बाद मलिक मुहम्मद पाकिस्तान चले गए जिसके बाद से कमपनी का नाम M&M ही रखते हुए महिंद्रा एंड महिंद्रा किया गया कुछ सालों बाद इन महिंद्र भाईयों ने एक बिदेश के जीब के पैटन में भारत में भी जीब की मैनुफाक्टरिंग शुरू कर दी और जिससे वो स्टार्टिंग से ही भारती लोगों की पसंद बन गए आज महिंद्रा एक्स्यूवी, महिंद्रा स्कॉर्पियो, बनेरो, थार जैसी कई गाड़ियों के अलावा ट्रक, बस, ट्रैक्टर और ये रिक्षा का भी मैनुफाक्टरिंग करते हैं अब आपको बता दें कि आज महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रूप की कमान जगदीश शंद्र महिंद्रा के पोते आनन्द महिंद्रा के हाथ में है और अगर इनके प्रॉफिट की बात करें तो बीथे फाइनेशल एयर यानि की 2022-23 में कमपनी ने 4835 करोड का प्रॉफिट कमाया और कमपनी की टोटल नेट वर्थ 200 करोड से जादा है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं टाटा ग्रूप की कमपनी टाटा मोटर्स की हलाकि टाटा ग्रूप की स्थापना तो साल 1868 में होई थी लेकिन एक लोको मोटिव इंजन बनाने वाली कमपनी के रूप में टाटा मोटर्स साल 1945 में स्टैबलिश होई जब महिंद्रा स्टार्ट होई थी कुछ सालों तक टाटा मोटर्स ने तो यही किया लेकिन फिर आजादी के बाद देश में बढ़ती आटो मोटिव डिमार्ण को देखते हुए टाटा मोटर्स ने भी साल 1954 में अपनी पहली कमर्शल कार को लौँच किया फिर इसी डिरेक्शन में आगे बढ़ते हुए उन्होंने अपनी पहली पैसेंजर गाड़ी टाटा मोबाइल को साल 1988 में लौँच किया जो काफी हिट रही लेकिन टाटा मोटर्स को एक्चुली सक्सेस तब मिली जब साल 1988 में कम्प्लीट स्वदेशी मैनुफाक्चरिंग कार टाटा एंडिका को मार्केट में उतार गया इसके बाद टाटा इंडिको, टाटा सफारी और टाटा सूमो जैसी कई गाड़ियों ने लोगों को अपने ओर अट्रैक किया अगर इनके प्रॉफिट की बाद करें तो बीते फाइनेशल इयर यानि 2022-23 में कम्पनी ने 23,535 करोड का प्रॉफिट कमाया जो की साल 2021-22 के कम्पारजन में 24% जादा था दोस्तों, अगर आप महिंद्रा और टाटा के पिछले एक साल के पॉफिट को देखोगे न तो आपको समझ में आ जाएगा कि नेट सेल अमाउंट हो या फिर नेट सेल प्रोड़क्ट दूनों में ही टाटा मोटर्स अभी महिंद्रा से कहीं घुना आगे चल रहा है फाइनेशल येर 2022-23 के सेल्स फिगर्स को देखे तो टाटा मोटर्स ने जहां 3,45,967 करोड रुपए की बिक्री दर्श की है वहीं महिंद्रा के सेल्स का आकड़ा 12,268.6 करोड रुपए था जोकि टाटा के मार्केट कैप से काफी कम है वहीं अगर पफॉर्मेंस की बात करें तो महिंद्रा की बुलैरों के साथ ही उसकी कई गाड़ियां शहरी एरिया के अलावा ग्रामीर एरिया के कच्चे रास्तों और पहाडी एरिया में भी काफी अच्छा पफॉर्म कर रही है जबकि टाटा की कारें शहरी एरिया में ही अच्छा पफॉर्म कर रही है और इस तरह से पफॉर्मेंस की कैटेगरी में महिंद्रा Tata Motors से आगे है दोस्टों यदि Tata Motors और महिंद्रा की शेर की कीमतों को देखे तो महिंद्रा यहां 1564.4 रूपए पर शेर के हाई रेट पर कारोबार कर रहा है जो कि Tata के 600 रूपए के शेर वैल्यू से धाई गुना अधिक है हाला कि फिर भी टाटा मोटर्स का market capitalization महिंद्र से बड़ा है और कई मामलों में दोनों कमपनियां एक दूसरे से compete कर रही है हाला कि वो काफी समय से काम कर रहे हैं इसलिए दोनों कमपनियों का नैतिक record सराहनी है आज भारत में टाटा मोटर्स या महिंद्रा के वहानों के बिना सड़क मिलना बोहुत ही रेयर है ये दोनों कमपनियों भारत के passenger और commercial vehicle के काफी बड़े area को cover करते हैं तो दोस्तों आपके राय में महिंद्रा एंड महिंद्रा और टाटा मोटर्स में कौन है बेस्ट? कॉमेंट सिक्षन में कॉमेंट करके बताइए साथ ही वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की और भी interesting और informative वीडियो को देखने के लिए हमारे दीप शिक्षा चैनल को सब्सक्राइब करें